तिंट पर फ्रेंट में से श्राश्पुरिच अब सभी क्या स्वागत करता हूं मेरी यूटूब चैनल पर फ्रेंट्स आज थोड़ा सब्जेक्ट थोड़ा अलग है मतलब हाइड्रोपॉनिक के ऑपोजीट है तो उसी के बारे में आज बात करेंगे उससे पहले एक छोटी से अपडेट देनी थी आपको अपडेट यह थी कि आप सब को जैसे पता है कि मेरी चैनल का नाम राइडर राजप्रोईट के नाम से था पर होता यह था कि चै बना चुका और तो आज से मारे चैनल नाम थोड़ा सब्किल एक चानल का नाम राइडर राइडर तो उस Лिए मैंने नया चैनल बनाए और उसका अभी तब नाने और मैं चाहता हूँ कि आप भी मुझे एक अच्छा सा नम से चो करें तो एक अच्छा सा नाम् ट्रेवलिंग और राइडिंग से रिलेटिव आप मुझे निशे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं ताकि मैं आगे या पीशे राजपुरी डालके कुछ ऐसा टाइटल रखूं ताकि मेरा चैनल का नाम रख सको ट्रेवलिंग तो आज बात करेंगे नया टॉपी के बारे में जो कि उसके अपोजिव डैर उसी के बारे में शुरू करते हैं अब तक जिन्हों चैनल को ना किया आप सब्सक्राइब चैनल को कीजिए सब्सक्राइब बेल आइकन को दबाए ताकि मारा वीडियो में आपको चैनल करें जादस जादा कमेंट करके बताईए और जादस जादा लाइक कीजिए ताकि मैं उसके उपर लिटल और अच्छे से एक वीडियो बनाऊँगा ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों बात शुरू करते हम नए से सब्सक्राइब के बारे में जैसा कि ए हमें न्यूट्रिन की जुरूरत नहीं होती है और उसके जगह हमें यूज करते हैं फिश यहनी मचलियों को और यह मेरे पास बाद में आपको बताऊंगा यह फिश टैंक मैंने लाया है तो उसी पर रिसर्स की है मैंने थोड़ी बहुत जानकारी हसल लिए और उसके बाद म मैं अभी शुरू करता हूं एक वीडियो बनाना ऐसी पर तो यह फर्स्ट टेप है तो मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं कि क्या मैं एक नए वीडियो बनाऊं क्या एक्वोपनिक पर तो एक्वोपनिक में होता यह है कि आपको किसी तरह की न्यूट्रिन एड़ करने की जुरूत नहीं पड़ती है अपको न्यूट्रिन शॉलीशन मिलाना ही पड़ेगा तब जाकि आपका हड्रोपनिक वर्क करेगा और होता है कि काफी मेरे सबस्क्राइब बनाने वीव्योष को प्रॉब्लम ही आती है कि न्यूट्रिन का शॉलीशन बनाने में काफी तकलिब प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा उसके लिए मैं आपसे पूछना चाहता हूं क्या मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा उसके लिए है थोड़ी आवाज बहुत हार यह चारों तरफ से कंट्यूनियां बारिश हो रही है मुंबई में तो उसकी के वज़े से आवाज बहुत ज्यादा हो रही है खरको निमें काफी टाइम से वेट कर रहा था कि बारिश रूके तो मैं वीडियो बनाऊंगा पिछले पिछली रा होता रहता है क्योंकि यह नेच्रल यह कुद्रती है तो होना हम उसको रोक नहीं सकते हैं तो इसी के बारे में आप से पूछना था क्या मैं है थोड़ा अलग है थोड़ा अलग एकोपानिक पर काम करूं या ना करूं कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जुरूर बताईएगा कि क्या में अक्रोपानिक पर काम करना चाहिए ताकि जितने भी मेरे विवर्स हैं उनको यह सोलेक्शन की जो तकलीव होती है यह कंफ्यूजन होती है वो दूर हो जाएगी सिंपल सा फंडा है एक बार समझेंगे तो किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है ठीक है तो इसी क अपटेट तो मिलते हैं इसी के बारे में कमेंड कीजिए और बदाईए कि मुझे कि मुझे क्या मुझे इस पर करना चाहिए तो चलिए फिर मिलते हैं इसी का सेकिनड पार्ट पर वब्सटै कीजिए सब्सक्राइब इलाइकन को दबाईए ताकि हमारा वीडियो पेले झाल